शुभ शुभ करू बरसात, जुग जुग रहब आहे बात। शुभ शुभ करू बरसात, जुग जुग रहब आहे बात। संगे रहब दिन रात पूजन करुने, हो संगे रहब दिन रात पूजन करुने। शुभ शुभ करू बरसात, जुग जुग रहब आहे बात। शुभ शुभ करू बरसात, जुग जुग रहब आहे बात। संगे रहब दिन रात पूजन करुने।
Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस ज़रूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। आज का जो लुक है वो मेरा है वट सावित्री लुक। जी हाँ, मैं वट सावित्री में ऐसे ही तैयार हुई थी और मैं उन्नीस मई को की थी। आप तीन जून में को जो है वो कर सकते हो। जी हाँ, बहुत लोग पूर्णिमा का जो वट सावित्री होता है वो करता है। ये देख सकते हो, ये जो आप देख रहे हो सीधा है। जी हाँ, एक आदमी का खाना निकाला जाता है वट सावित्री में, वो मैं निकाली हूँ। यहाँ पे पूजा का सामग्री है, देख सकते हो। इसमें बांस का बैना होना चाहिए। बहुत लोग तार का करते हैं और बहुत लोग अब तो प्लास्टिक का भी करते हैं, तो आप लोग प्लीज़ ये गलती ना करें, आप लोग बांस का ही पंखा का यूज़ करें। यहाँ पे देख सकते हो, मैं इसीलिए ली ये तार का पंखा। सारे लोग यहाँ पे पूजा सामग्री, यहाँ पे पूजा सारे लोग कर रहे थे तो वो मैं ली। और कहा जाता है इस दिन आप जौ दान ज़रूर करें। जी हाँ, जौ का दान जो होता है वो सोना के बराबर होता है, तो इसलिए इस दिन जौ का दान करें। और यहाँ पे देख सकते हो महिलाएं जो है वो सात फेरी, जी हाँ, सात पाँच ग्यारह ऐसे करके फेरी लगाती हैं कच्चा सूता से। तो यहाँ पे सारे लोग सूता से कर रहे हैं और यहाँ पूजा सारे लोग कर रहे हैं। मैं अपनी पूजा का नहीं ली क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा था। जब मैं पूजा कर ली थी तब मैं रिकॉर्ड की और उसके बाद ब्लॉग के लिए साम वीडियो बनाई थी। तो यहाँ पे सारे लोग शायद देख सकते हो, सारी महिलाएं यहाँ पर फ्रंट कैमरा मैं भी आ गई हूँ, देख सकते हो। अभी सारे लोग परिक्रमा करें। और इस दिन जी हाँ, कहा जाता है कि बर का श्रृंगार किया जाता है, तो आप श्रृंगार कर सकते हो। जी हाँ, वो बाल में लगाया जाता है, हाथ में लगाया जाता है, गले में लगाया जाता है, तो सारे लोग करते हैं। और आप लोग को मैं अगेन ये बताने वाली हूँ कि आप लोग मेरे वीडियो को बहुत प्यार दिए हैं। जी हाँ, इसके लिए दिल से thanks. और वो वीडियो मेरा तीस हज़ार गया, मैं आई बटन में लिंक लगा दूँगी, आप लोग वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। और यहाँ पे मैं पूजा करके बाहर आ गई। जी हाँ, यहाँ इस दिन वहाँ पे पांच सुहागन को जी हाँ खोइशा दिया जाता है, सिंदूर किया जाता है। कहते हैं जितना भी अब आप पांच सुहागन से ज़्यादा का भी कर सकते हो, इससे सुहाग बढ़ता है। और यहाँ पे देख सकते हो पंडित जी जो है वो सावित्री और सत्यवान की कथा सुना रहे हैं। तो यहाँ पे सारी महिला आ गई हैं सुनने के लिए, मैं भी आ गई थी। और ये जो श्रृंगार का सामान जो होता है वो बट वृक्ष को चढ़ा के पंडित जी को दिया जाता है, तो मैं वहाँ उनको दी। और जी हाँ, मैं हर साल शरबत बना के ले जाती हूँ और पंडित जी को पिलाती भी हूँ। और यहाँ पे मैं बैठी हुई हुई हूँ, देख सकते हो। तो मेरा लुक कैसा लग रहा है वो भी आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और इस बार मैं ज़्यादा नहीं कर पाई क्योंकि दिल छोटा हो जाता है, मेहनत ब्लॉग के लिए बहुत किया जाता है, लेकिन आप लोग हम ब्लॉग में प्यार नहीं देते। तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो ब्लॉग है, जी हाँ मेरा ब्लॉग, उसको प्यार आप लोग दे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं भी ढेर सारा ब्लॉग बनाऊंगी आप लोगों के लिए। आप लोग ऐसे मेरे चैनल को बहुत प्यार करते हैं, इसके लिए दिल से धन्यवाद। और यहाँ पे मैं जहाँ गई थी अभी मेट्रो का काम हो रहा है, रोड पे देख सकते हो मेट्रो का चल रहा है। और उसके बाद फिर मैं घर आ गई। जी हाँ, यहाँ पे बड़ की पूजा किया जाता है, तो मैं बड़, जी हाँ बड़ बरगद के पेड़ की पूजा के बाद मैं अपने पति की पूजा करने के लिए आई हूँ। यहाँ घर पे कर रही हूँ और हर महिलाएं इस दिन अपने पति की पूजा करती है। तो यहाँ पे फ़िलहाल मैं आरती कर उतार रही हूँ और इनको प्रसाद दी थी। जी हाँ, स्पेशली प्रसाद चढ़ाया जाता है जो कि पति को ही दिया जाता है। अगर आपके पति दूर हैं तो आप ऐसा कोई मिठाई चढ़ाएं जो कि ख़राब ना हो, और जब आपके पति आएँ तो उनको ऐसे ही पूजा करके और प्रसाद ज़रूर दे। और यहाँ देख सकते हो फाइनली मैं इनको पंखा दे रही हूँ, पंखा होक रही हूँ। और देखो मेरे आप प्रीवियस का भी देख रहे देखते होंगे तो मैं बांस का ही यूज़ की हूँ और बांस के पंखे पे नाम लिखा जाता है, तो वो भी मैं अपने पति का नाम लिखी थी, दीपक और राखी। और यहाँ ये मेरी बहन है, वो गांव में की थी, तो मैं छोटा सा क्लिप उसका भी आप लोग के साथ। तो मिथिला में इस तरह से पूजा जाता है बरसाइत। आप लोग को कैसा लगा हमारा ये वीडियो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.